लेनेश टेक्नलोजी अपडेट्स हिंदी में जानने के लिए सब्सक्राइब करें टेकी दोस्त को दोस्तो अशका मुझा टॉपिक है नोकिया के नयए फोन नोकिया 7 को लेकर नोकिया नयए फोन लांच कर दिया जो हम देखेंगे आप इसमें क्या इपक्स है दोस्तो इस वीडियो को आगे देखते रही है, आप देखने हैं टेकी दोस्त, let's begin दोस्तो इस फोन के अंदर आपको 5.2 इंच की फुल HD IPS डिस्पेय देखने को मिल जाती है जहाँ पर आपको गुरिलर का ऐसी प्रोडिक्शन भी मिल जाती है प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पर आपको कॉल कॉम का 630 देखने को मिल जाता है जिसमें आपको 8 कोड़ देखने को मिल जाते हैं कोटेक्स ए 53K 2.2 GHz की फ्रिक्वेंसी पर और दोस्तों इस प्रोसेसर आपको 14 Nm की टेकनोलोजी पर बना हुए प्रोसेसर है प्रोसे आप मेमोरी की बात करें तो यहाँ पर आपको 4GB RAM, 64GB ROM, 6GB RAM और 64GB ROM और इसको एक्समेंट कर सकते हैं आप 128GB तक पैटरी की बात करें तो यहाँ पर आपको 3.1 GHz के बैटरी देखने को मिल जाती है यहां पर आपको 16 Megapixel का एक camera 1.8K aperture साथ देखने को मिल जाता है तो आपको अच्छी low light photography इसमें आपको देखने को मिल जाएगी Front camera की बात करें तो यहां पर आपको 5 Megapixel का एक camera 2.0 के aperture साथ देखने को मिल जाता है दोस्तों यहां पर दोनों camera के लिए एक feature यहां पर देखने को मिल जाता है बहुत ही camera का basically इसमें होता क्या है कि आप front camera और back camera से एक साथ photo कीच सकते हैं और यहां दोनों के एक single photo में combine कर सकते हैं यह है simple एक concept यहां पर Nokia का बहुत ही camera को लेकर sensors की बात करें तो लगबर normal use मियाने ओले आपको सारे sensors यहां पर देखने को मिल जाते हैं fingerprint आपको mobile के bag में देखने को मिल जाता है operating system की बात करें तो यहां पर आपको nogot का support देखने को मिल जाता है जो की upgradeable है Oreo पर दोस्तों launching की बात करें तो यह phone चाइना में 24 तरीक लाउंच हो जाएगा इंडिया में कब तक आता है देखने वाली बात होगी और दोस्तों का इसके pricing की बात करें तो जो expected price है वो लगब 25 से 27 तक का यहां पर होने वाला है तो दोस्तों यह था phone Nokia 7 दोस्तों का price recording इस phone का अब देखेंगे तो यहां पर आपको 630 मिलना है 25 से 27 के आसपास तो थोड़ा सा ज्यादा है यह price recording और यहां पर देखिए आपको 5.2 इंच की display भी देखने को मिल लाई तो ठीक भी अपनी जगे पर लेकिन प्रोसेसर यहां पर थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए तो price थोड़ा सा कब होना चाहिए तब price अगर यहां पर होता 16, 17, 18 के आसपास तो एक mid range के आसपास यह बैटता और काफी अच्छा है आपर phone प्रास के recording ही बन जाता क्योंकि दूस्तों आपर एक बड़ा नाम है Nokia का तो इसको मैं अवर्ड कर सकते हैं 20-21 तक लिए 25-27 तक जाना मतलब थोड़ा सा काफी ज़्यादा हो जाता है तो दूस्तों यह था Nokia 7 और मेरे खुद के ओपनियन इस phone के बारे में अगर अगर अभी कुछ issues होते हैं आपके इस phone के बारे में तो आप नीचे कमेंट समस्कों लेक सकते हैं दूस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगए उसको लाइक करें शादेश को शेयर भी कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें कि इस तरह के जो अपडेट्स हैं वो मैं आपके लेकर आता रहता हूं जोस्तों फिर बिलते हैं ने अपडेट्स के साथ